तो फानली दोस्तो BMW भी अब अपनी एक 125cc सेग्मेंट की बाइक को लॉंच करने वाली है तागे दोस्तो KTM की जो Duke 125 आती है उसको जहें ये BMW की G125R कड़ी टकर दे पाए साथी साथ दोस्तों बता दो कि ये जो BMW की 125cc की बाइक आ रही है इस पे दोस्तों आप लोगको बहुती पाउरफूल इंजन तो मिलेगा ही साथी साथ दोस्तों बाइक पे आप लोगको काफी सारे प्रिम्यम फीचर्स भी मिलेंगे तो आज किस वीडियो पे दोस्तों मैं आप लोगको इससी बाइक के बारे में कमप्लीट डीटेल से जनकारी देने वाला हूँ किस बाइक को दोस्तों कब तक जो हमारे इंडियन मार्केट पर लॉंच कर दिया जाएगा लॉंच किया जाएगा तो इसकी प्राइजिंग क्या कुछ रहेगी साथे साथ दोस्तों बाइक में आप लोगको क्या कुछ फीचर्स और क्या कुछ इंजन देखने को मिलने वाला उन सभी चीजों के बारे में आज किस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे तो चलिए दोस्तों बहुम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिजेगा आगे दोस्तों आप लोग को बाइक से रिलेटेड ऐसे वीडियो की इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहेंगी तो चलिए दोस्तों बहुम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले अगर इस वाइक के लुक्स के बारें बात करी जाए तो वाइक का जो लुक है दोस्तों यह आप लोग को सिमलर जो BMW की G310R आती है उसी के तरह देखने को मिलेगा लेकिन दोस्तों यह जो G125R है इसका लुक दोस्तों आप लोग को थोड़ा सा कम मस्कुलर देखने को मिलेगा बाकी लुक्स बगरा तो आलमोस्स सिमलर ही रहने वाला है फीचर्स के बारे मता ओं तो बाइग पर दोस्तो आप लोगको काफी सारे प्रेमियम फीचर्स भी मिलेंगे जैसे एक दोस्तो बाइग पर आप लोगको complete LED लाइटिंग setup दिया जाएगा साथी साथ दोस्तो बाइग पर आप लोगको fully digital meter console भी दिखने को मिलेगा जिस पे दोस्तों आप लोग को बहुत से information भी दी जाएगी इस इक साथ दोस्तों बाइक पे आप लोग को dual display के साथ single channel ABS भी दिया जाएगा और इसके अलाओ दोस्तों बाइक पे आप लोग को front पे golden color के USD suspension के साथ जो है rare पे आप लोग को monosock suspension देखने को मिलेगा बाइक दोस्तों बाइक पे आप लोग को TCS यानि की traction control system और slipper clutch के साथ जो है safety wise side stand engine का top sensor भी मिलेगा तो मतलब दोस्तों बाइक पे आप लोग को काफी सारे features भी मिलेंगे बात कर जाए दोस्तों engine के बारे में तो इस बाइक पे दोस्तों आप लोग को 125 CC की liquid cool BS6 phase 2 engine दी जाएगी जिस पे दोस्तों आप लोग को 16 BSP तक की power और 13.5 mm तक का आप लोग को torque देखने को मिलेगा जो कि यह जो बाइक है दोस्तों यह 6 speed gearbox के setup के साथ आएगा तो मतलब दोस्तों आप लोग को इस बाइक पे काफी powerful engine तो मिलेगा है जिससे दोस्तों आप लोग को performance काफी बहतरीन मिलने वाली है माइलेज के बाइक बताओं तो लगबग दोस्तो 30 KMPL के आसपास में यानि की 30 KMPL के आसपास में इस बाइक से आप लोग को माइलेज देखने को मिल सकता है अब pricing वगएरा के बाइक दोस्तों इस बाइक का कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिला है तो अब आप लोग बताईए कि आपके इस बाइक का pricing क्या कुछ होना चाहिए नीचे कोई बॉक्स पे अपना opinion जरू लिखेगा और launch के बारे में बताऊं तो इस बाइक को दोस्तों जो अधा 24 के second quarter या फिर third quarter तक में जो है का जा रहा है कि BMW कंपनी हमारे इंडियन मार्केट पे launch कर सकती है तो अब आपका क्या opinion ने दोस्तों इस बाइक को लेके नीचे कौन बॉक्स पे अपना opinion जरू लिखेगा और इस वीडियो को भी दोस्तों अब हम लोग फिलाल end करते हैं तो आई होब आप लोग को ये जो वीडियो है या आप लोग को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पे अगर आप लोग पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजेगा तो इस वीडियो में दोस्तों फिलाल इतना यह मिलते हैं ले वीडियो में तब तक के लिए जाहिन वन्द मातरम and also राइड से